दोस्तों जय हिंद। Stand up comedian Kunal Kamra को तो आप बखूबी जानते होंगे। वही Kunal Kamra जो खुलकर बोलने में यकीन रखते हैं, जो अपने कॉमेडी से जहरीले एंकरों को भी आईना दिखाते हैं और केंद्र में बैठी नरेंद्र मोदी की सरकार को भी। Kunal Kamra का एक हालिया बयान सामने आया है जिसमें उन्होंने भारत को विश्वगुरु बनाने वाले यशस्वी प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी पर निशाना साधा है। जैसा कि आपको पहले से ही पता है कि कोरोना वायरस की दूसरी लहर सुनामी बनकर हम सब पर टूट पड़ी है, लेकिन प्रचार मंत्री से प्रधानमंत्री की भूमिका निभाने वाले मोदी जी के लिए चुनाव ही सब कुछ है। मोदी जी ने इसी कोरोना काल में चुनावी रैलियों का जमकर लुत्फ उठाया। अब तो अदालतों ने भी यह मान लिया है कि कोरोना की दूसरी लहर के लिए चुनावी रैलियां ही जिम्मेदार हैं। जब लोगों की जिंदगी बचाने की बात आई तो मोदी जी बिल्कुल खामोश रहे, लोग सड़क पर मरते रहे, लेकिन मोदी जी दीदी ओ दीदी कहकर देश की एकमात्र महिला मुख्यमंत्री को नीचा दिखाने की कोशिश करते रहे। PM Modi बंगाल के चुनाव की तैयारी कई महीनों से कर रहे थे। कुछ लोगों का यह भी कहना है कि मोदी जी की दाढ़ी भी इसी मद्देनजर बढ़ाई गई थी। दरअसल रविंद्रनाथ टैगोर की तरह दिखने के लिए, नजर आने के लिए नरेंद्र मोदी की दाढ़ी बढ़ाई गई थी, जिसके लिए मोदी जी ने अपनी दाढ़ी को खूब बढ़ाया। लेकिन अब stand up comedian Kunal Kamra ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की दाढ़ी पर जोरदार हमला बोल दिया है। दरअसल 2 मई को जब बंगाल चुनाव का नतीजा आया तब सबके होश उड़ गए। पता चला कि बंगालियों ने न मोदी को देखा, न मोदी की दाढ़ी को और न ही मोदी जी की रैली को देखा, बल्कि Mamta Banerjee के पक्ष में अपना फैसला सुना दिया और मोदी जी और उनकी पूरी पलटन बस शेख चिल्ली के सपने देखती रह गई। बीजेपी के पास बंगाल में कोई चेहरा नहीं था। उसने King Cobra Mithun Chakraborty को भी टिकट दिया, लेकिन King Cobra का जहर भी ममता के सामने बेअसर साबित हुआ। अब Kunal Kamra ने अपने Twitter हैंडल पर एक ट्वीट किया है जिसको पढ़ने के बाद साफ-साफ जाहिर हो जाता है कि Kunal Kamra का PM Modi पर जुबानी हमला कितना गंभीर विषय है। Kunal Kamra ने लिखा है कि 2 मई दाढ़ी गई, यानी टैगोर जैसी दिखने वाली दाढ़ी महज 2 मई तक ही मोदी जी के चेहरे पर मेहमान है और उसके बाद मोदी जी फसल की कटाई शुरू कर देंगे। तो क्या मोदी जी अब उस दाढ़ी को कटवा देंगे? क्या उनके भक्तगण मोदी को पुरानी तस्वीर में स्वीकार कर पाएंगे? और उन लोगों का क्या होगा जो मोदी की दाढ़ी में रविंद्रनाथ टैगोर को देख रहे थे? उनकी तो पूरी दुनिया ही उजड़ जाएगी। इधर मोदी जी का हुलिया बदला और उधर मोदी जी की दाढ़ी सफा चट। Kunal Kamra के ट्वीट पर रिप्लाई में किसी ने Mamta Banerjee के एक टांग से फुटबॉल खेलने वाला वीडियो शेयर किया है, जिसे देखने के बाद आप अपनी हंसी नहीं रोक पाएंगे।
तो देखा आपने कैसे एक बंगालन ने मोदी की लंका में आग लगा दी, जिसकी लपट में हो सकता है मोदी जी की दाढ़ी छोटी हो जाए। फिलहाल आप इस वीडियो के बारे में क्या सोचते हैं कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें। बेबाक, निष्पक्ष और स्वतंत्र पत्रकारिता को सपोर्ट करने के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल Times Mail को जरूर से जरूर सब्सक्राइब करें। फिर मिलते हैं किसी और वीडियो में एक नई खबर के साथ। जय हिंद।